हेलो फ्रेंड्स मैं रोभी इंडियन नोजा चैनल में आपका स्वावद करता हूँ जैसा कि आपको पता होगा कि एरफोर्स का एड़ाम 21 मार्ट से स्टार्ट हो रहा है इसलिए हमने आपके लिए क्रेस को स्टार्ट किया है उसमें जो आपका मेन खट टेकनिकल स्टार्ट रहेगा वो आपको मैं गडाव उट्वाद होगा इस कोर्स में मैं आपको 15...16 मार्स तक स्टार्ट करवा जोगा उसमें हम इंपोटंटंट्थ्स करेगे और उसके लगवाँ चैनलाँ जो स्टार्ट में बाक्य कंसेप्स एक और दो कोशन आते हैं complex number and quadratic equation इसमें भी previous year में question आये हुए है 2018 में एक और 19 में दो आये हैं trigonometric functions इसमें assurally दो-दो questions आते हैं inverse trigonometric functions में इसमें एक साल नहीं आये हुए और एक साल आये हुए binomial problems एक question differentiation दो और एक question limit and continuity एक और एक differential equations एक और एक indefinite integrals ये भी important भी बन जाता है क्योंकि इसमें भी दो और दो question आते हैं मतलो एक या दो question इसमें से fixed से बने हैं definite integrals एक और एक ऐसे भी हम 3D geometry vector probability इनमें भी हमेशा 2 से 3 question बनते हैं उसके बाद में set relation functions the most important chapter उसके बाद में permutation combination से भी a question linear inequalities a question circle and family conic section linear programming इनमें से भी question पका आते हैं application of derivatives एक एक question इसमें से भी आया हो है sequence and series एक question इसलिए मैं आप से कहूँगा कि इन important topics का एक बार सर्वी इंसोट लेए देखो जो defense का exam होता है हमारा वो discipline मागता है और जो discipline मतलब अगर आप regularly class कर लगाएंगे तो मैं assure करता हूँ कि आपके 20 में से 18 plus question मैं exactly आपने ठील करवाँगा exam से क्योंकि मैंने मैंने previous year के Navy और Air Force के paper crack कर रखे हैं इसलिए मैं इसका benefit आपको भी देऊँगा क्योंकि मुझे पता है कि paper कहां से कैसे और किस level का आएगा इसलिए मैं आपको बखो भी इसका फाइदा पहुंचाऊंगा उसके बाद में अगर हम बात करें कि मैं आपको किस तरीके से पढ़ाऊंगा तो उसके अंदर मैं आपको सारे concepts के साथ साथ tricky way में पढ़ाऊंगा जिससे आपका paper within time में हो जाएगा इसके साथ साथ हम previous year questions करेंगे जिससे आपको exams का अनुमान लग जाएगा कि हम कहाँ बर stand कर रहे हैं और हमारा exam किस level तक का है अगर उसके बाद कोई आपको doubt आता है तो आप comment कीजिए उसका reply आएगा और अगर आपको video अच्छी लगी है तो अब like और share करें Thank you